और वहीं बात करें उत्तराखंड के वेदर की, तो उत्तराखंड के कई इलाकों में तेज बौछारों ने उमस और गर्मी से राहत दी है, जबकि मैदानों में तेज हवाओं के चलते कई जगह पेड़ और विद्युत पोल भी क्षतिग्रस्त हुए। मौसम विभाग ने आज भी नैनीताल, बागेश्वर और पिथौरागढ़ समेत अन्य इलाकों में हल्की से मध्यम बारिश की आशंका जताई है। वहीं मैदानी क्षेत्रों में 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवा चलने के आसार हैं। और वहीं बात करें रविवार की, तो रविवार को तड़के प्रदेश के ज़्यादातर इलाकों में घने बादल छाए रहे। देहरादून समेत कई क्षेत्रों में तेज बौछार पड़ी। हालाँकि इसके बाद मौसम खुल गया और धूप निकल आई। शाम करीब चार बजे मौसम ने फिर करवट ली और कई इलाकों में तेज हवाओं के साथ बौछारें पड़ी। इससे तापमान में गिरावट दर्ज की गई और उमस से राहत मिली। मौसम विज्ञान केंद्र के निदेशक विक्रम सिंह ने के मुताबिक आज प्रदेश में कहीं-कहीं हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है, जबकि कुछ इलाकों में गरज के साथ बौछारें पड़ने की संभावना है। और वहीं बात करें देहरादून में, तो आसमान साफ रहने से लेकर आंशिक रूप से बादल छाए रह सकते हैं। कहीं-कहीं तेज हवाओं के साथ बौछार पड़ने के आसार हैं। नैनीताल में रविवार को पर्यटकों की भारी भीड़ उमड़ने से जगह-जगह जाम लगा रहा। सुबह से शाम तक पर्यटकों की आवाजाही से प्रशासन की सभी व्यवस्थाएँ ध्वस्त नजर आई। पुलिस और प्रशासन अंदाजा नहीं लगा सका कि इतनी बड़ी संख्या में पर्यटक आ जाएँगे। रानी बाग से नैनीताल तक सड़कों पर जाम लगा रहा, इससे पर्यटक भी परेशान नजर आए। जाम में एंबुलेंस भी फंसी रही। शनिवार से ही नैनीताल में पर्यटक आने शुरू हो गए थे। इसके चलते रविवार को नैनीताल में पर्यटकों का जमावड़ा लग रहा है। पर्यटकों की भीड़ के चलते शहर की छोटी बड़ी सभी पार्किंगें फुल हो गई हैं। देर शाम तक दोपहिया वाहनों से ही डीएसए मैदान एक ओर से फुल हो गया। दोपहर बाद जब पंजाब, दिल्ली और यूपी के पर्यटक आने लगे तो भीमताल मार्ग और नैनीताल मार्ग पर जाम लग गया। रानीबाग में वाहनों के लंबी कतार लगने पर SP city doctor Jagdish Chandra के निर्देशन में यातायात निरीक्षक के साथ काठगोदाम और मुखानी थाने की पुलिस फोर्स लगाई गई। इस दौरान पुलिस ने गोलापार से नैनीताल जाने वाले वाहनों को रोक दिया। बनभूलपुरा पुलिस ने गोला पुल के पास पड़े वाहनों को रोक दिया था। पुलिस ने पर्यटकों के वाहनों को शहर के जाने पर भी रोक लगा दिया। जाम के चलते पर्यटकों को काफी परेशानी का सामना करना पड़ा।
और वहीं बात करें देहरादून के चिड़ियाघर की, तो देहरादून चिड़ियाघर में भी रविवार को पर्यटकों की भारी भीड़ उमड़ पड़ी। अभिभावकों के साथ बच्चे भी पहुंचे और खूबसूरत पक्षियों को देखकर खिलखिला उठे। रविवार को करीब 3000 पर्यटकों ने वन्यजीवों और पक्षियों के दीदार किए। कोरोना के चलते लागू लॉकडाउन की वजह से पिछले दो महीने से घरों में कैद बच्चे अभिभावकों के साथ चिड़ियाघर पहुंचे। वन क्षेत्र अधिकारी मोहन सिंह रावत ने बताया कि दो महीने बाद पहली बार देहरादून चिड़ियाघर में 3000 पर्यटक पहुंचे, जो काफ़ी बड़ा आंकड़ा है। साथ ही उनका ये भी कहना है कि आने वाले दिनों में पर्यटकों की संख्या में और भी इजाफा होगा। वहीं चिड़ियाघर में zipline, Burma bridge, commando net को बंद कर किए जाने से युवाओं को मायूस होना पड़ा। वन कर्मियों ने पर्यटकों को बताया कि मानसून के दौरान हादसे की आशंका के चलते साहसिक खेलों को फिलहाल बंद कर दिया है।